पौरुष शक्ति को मजबूत बनाने के लिए लोग तमाम तरह के इलाज करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, बहुत सारे पैसे भी खर्च करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको घर बैठे पौरुष शक्ति को मजबूत बनाने के लिए बहुत ही बढ़िया घरेलू उपाय बताएंगे। इस उपाय को करने से आपका शरीर तो स्वस्थ रहेगा ही, आपके दिमाग को भी ताकत मिलेगी। आपके शरीर को ताकत देने के साथ-साथ ये आपके दिमाग को भी बहुत ताकतवर बना देगा। ये ऐसी ड्रिंक है दोस्तों जो नियमित रूप से अगर आप पंद्रह दिनों तक इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे कि आप बहुत ही ज़्यादा अपने आप को पावरफुल महसूस करेंगे। तो चलिए हम इस नुस्खे को बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको लेनी होगी सौंठ। अगर आपके पास सौंठ का पाउडर है तो आप पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे पास पाउडर नहीं है तो हम सौंठ को कूट कर ही इसका पाउडर तैयार करेंगे। तो हम कुछ इस तरह से इसको कूट लेंगे और कूटने पे बहुत आसानी से इसका पाउडर बनकर तैयार हो जाता है। इसको कूटने में बिल्कुल भी ताकत नहीं पड़ती है, ये बहुत जल्दी पाउडर बनकर तैयार हो जाता है। देखिए हमारा पाउडर बनकर तैयार हो गया है। हमने इसको कूट लिया है और इसी का इस्तेमाल हम करने वाले हैं अपने इस नुस्खे में जो हम बनाने जा रहे हैं। अब हमको गैस ऑन करना है। गैस पे हम बर्तन रखेंगे। बर्तन में हमें दो ग्लास दूध लेना है दोस्तों। दूध आपको बिल्कुल भी कम नहीं करना है, नाप कर आपको आधा लीटर दूध लेना है। तो आधा लीटर हमारा दो ग्लास दूध हो गया है और अब हम इसको पकने देंगे। जब इसमें बबल्स बनने लगेंगे तब तक हमें इसको पकते रहना है। उसके बाद ही हम इसमें जो सौंफ का पाउडर बनाए हैं वो डालेंगे। तो अभी हम नहीं डालेंगे, जब इसमें बबल्स बनने शुरू हो जाएंगे तब हमको आधा चम्मच सौंठ का पाउडर डालना है। आपको सौंठ के पाउडर की मात्रा का भी विशेष ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा आपको नहीं लेना है। दो ग्लास दूध में आपको आधा चम्मच सौंठ का पाउडर डालना है और इसको अच्छे से खौलाना है दोस्तों। वैसे भी पुरुषों को इस तरह के दूध का सेवन बराबर करते रहना चाहिए, ये आपको बहुत ज़्यादा ताकत देता है। अगर आप अपना सुखी जीवन जीना चाहते हैं तो उसे पौष्टिक पदार्थों और पुष्टिकारक योगों का सेवन करते रहना चाहिए। इसके उपयोग से धातु पुष्ट रहती है, मैथुन क्रिया में अपार आनंद आता है और जीवन में हर समय सुख के क्षण उपस्थित रहते हैं। तब मनुष्य को ग्लानि, दुर्बलता, धातु क्षय, शुक्राणु की कमी आदि शिकायतें मनुष्य को नहीं होती। यहाँ पर जो हम आपको नुस्खा दे रहे हैं, जो हम आपको बता रहे हैं, ये आपके लिए बहुत ही शक्ति वर्धक है।
तो आप लोग इस तरह का दूध ज़रूर पीते रहिए। ये नुस्खा आपको लगातार पंद्रह दिनों तक बराबर करना है दोस्तों। इसको आप सुबह सुबह लीजिए, इसको रात में नहीं लेना है, ये सुबह के टाइम आपको लेना है। और इसको लेने के बाद आप बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ें ना खाइए, तेल मसाले वाली चीज़ें नहीं आपको खानी है, मिर्ची नहीं खानी है, गैस बनाने वाली चीज़ों का भी आपको सेवन नहीं करना है, कब्ज वाली कोई भी चीज़ आप ना खाइए। अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ खाने से आपको गैस बन जाती है तो बिल्कुल भी मत खाइए, इन चीज़ों का परहेज करिए। और ये दूध आप पंद्रह दिनों तक लगातार सेवन करिए तो आप देखेंगे कि आप शरीर से तो मजबूत बनेंगे ही, इसी के साथ साथ आपकी मानसिक शक्ति में भी वृद्धि होगी। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है आपके लिए, आप लोग इसका सेवन ज़रूर करें, ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा दोस्तों। तो देखिए हमारा ये नुस्खा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने पर इसको छान लेंगे। ये जो हमारा दूध है इसको हम गुनगुना गुनगुना ही पिएंगे, ठंडा होने पर इसको नहीं पीना है, थोड़ा गुनगुना गुनगुना आप पिएंगे तो ये आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगा। ये हमारा ज़बरदस्त नुस्खा बनकर तैयार है, पौरुष शक्ति को बढ़ाने वाला नुस्खा। आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। हम फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।